नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे unique online guru चैनल। मित्रों, जैसा कि मैंने बताया था आपको कि आज हम लोग क्या बात करने वाले हैं, हम लोग एक अच्छी टॉपिक लेके आए हैं जो कि आप लोगों के इंटरेस्टिंग है, आप लोग डेली लाइफ में यूज करते हो। और इतना ही नहीं, मैं आपको बता दूं कि आप सोते टाइम भी उसे यूज करते हो, उठते टाइम भी उसे यूज करते हो, यानी कि 24 घंटे की बात कर लूं तो आप ज्यादा से ज्यादा टाइम उसी पे देते हो, जिसका नाम क्या है, social networking. Social networking is the best of best part of your life. हम लोग क्या करते हैं Social Networking में, कैसे यूज करते हैं, क्या इसके डिमेरिट्स है, मेरिट, सारी चीजों के बारे में हम लोग जानेंगे। बस इस वीडियो को आखिर तक बने के देखे रहे, देखते रहिए। मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। आइए कुछ अच्छा सीखते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अब Social Networking के बारे में। तो मैं अपनी बात करूं people together to talk, people together to talk and share their ideas. वो जो भी कुछ अपना हम लोग अपना टॉकिंग करते हैं, शेयर आइडियाज करते हैं अपने इंटरेस्ट के साथ, जो भी कुछ काम करते हैं सोशल नेटवर्क पे, उसे हम Social Networking कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप लोग जानते होंगे कि आप लोग facebook यूज करते हो, सबसे पुराना सॉफ्टवेयर है facebook। अब इसकी डिटेल्स आप लोगों को मिलेगी अगले वीडियो में कि facebook क्या होता है, facebook का जन्म कब से हुआ, facebook का जन्मदाता कौन है, facebook कौन सी लैंग्वेज से बनी है, facebook का फैमिली कौन है, इसका डेवलपर कौन है, वेबसाइट कौन सी, सारी चीजें हम आपको डिटेल्स में देंगे। लेकिन अभी हम बात करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ सोशल नेटवर्क के बारे में। तो मैं आपको बताऊं, सोशल नेटवर्क में facebook आता है, twitter आता है, इंस्टा आता है, ये सारी चीजें हमारे सोशल नेटवर्क के एक एग्जाम्पल हैं। और सबसे बड़ा जो रोल होता है इसमें वो है ई कॉमर्स का। किसका है भाई? ई कॉमर्स का है। मतलब ये हुआ कि सोशल नेटवर्क में ई कॉमर्स का बहुत बड़ा मतलब होता है। फॉर एग्जांपल, जैसे हमें कोई भी चीज सेल करना हुआ, क्या करना हुआ, कोई भी चीज सेल करना हुआ, फॉर एग्जांपल किसी भी चीज की हमें एडवर्टाइज करना हुआ, कोई भी ई इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस करना हुआ, कुछ भी हमें for example Amazon, Amazon, Flipkart, eBay, OLX, कुछ भी हैं, ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं? सोशल नेटवर्क हैं। You know very well. अगर मैं बात करूं इसके कुछ एडवांटेज के, इसमें क्या-क्या होते हैं, तो सोशल नेटवर्क में हम क्या कर सकते हैं। सबसे पहले हम क्या-क्या शेयर कर सकते हैं, सोशल मीडिया में हम शेयर कर सकते हैं वीडियोस, म्यूजिक, अपना थॉट शेयर कर सकते हैं, कोई भी लिंक शेयर कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट शेयर कर सकते हैं, फाइल शेयर कर सकते हैं, हम वीडियो कॉल कर सकते हैं, ऑडियो कॉल कर सकते हैं, सारी चीजें हम कर सकते हैं। तो सोशल नेटवर्क हमारा बहुत ही अच्छा आधार है। और मैं आपको एक एग्जांपल बताऊं, एक अच्छी बात बताऊं कि सोशल नेटवर्क का यूज कर लो, नहीं तो एक दिन तुम्हारा सोशल नेटवर्क यूज करेगा। एक बार फिर से ध्यान सुनना, सोशल नेटवर्क का यूज कर लो, नहीं तो एक दिन आपका सोशल नेटवर्क यूज करेगा ही करेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारा सोशल नेटवर्क है। अगर मैं बात करूं सोशल नेटवर्क के एडवांटेज की, किसकी बात करूं, अगर मैं बात करूं सोशल नेटवर्क के एडवांटेज की, तो सोशल नेटवर्क का एडवांटेज क्या होगा? सबसे बड़ी बात है कि ये पूरे वर्ल्ड वाइड से कनेक्टिविटी रखता है। क्या करता है ये? पूरे वर्ल्ड वाइड से कनेक्टिविटी रखता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? यानी कि वर्ल्ड लेवल की जानकारी ये देता है आपको, पूरे ब्रह्मांड की जानकारी। फॉर एग्जांपल अभी आप कोरोना का चक्कर देख रहे हो, तो कोरोना के चक्कर में पूरे वर्ल्ड का रिकॉर्ड आपको डेली मिलता रहता है, एफबी के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, इंस्टा के माध्यम से मिलता है कि नहीं मिलता है? अगर मिलता है तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हाँ हमें ये जानकारी मिलती है। तो हम वर्ल्ड से कनेक्टिविटी बना के रखते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि हम इजी टू कम्युनिकेशन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? इजी टू कम्युनिकेशन करते हैं। इसमें मतलब क्या हुआ कि हमें बातचीत करना हुआ, वीडियो कॉलिंग करनी, ऑडियो कॉलिंग, आजकल तो ग्रुप में भी वीडियो कॉलिंग हो रहा है, पता है आपको। मैक्सिमम 10 लोगों को हम लोग जोड़ सकते हैं, 10 लोगों तक वीडियो कॉल, कॉन्फ्रेंसिंग कॉल कर सकते हैं। ये सारी सुविधाएं हम पे उपलब्ध हैं। तो हमारी कनेक्टिविटी Social Networking के माध्यम से बहुत ही आसानी से हो रही है। अगर हम बात करें इसके, इसमें Social Networking के अगले एडवांटेज में, तो हम लोग कह सकते हैं कि सारे लेटेस्ट न्यूज हमें मिलते रहते हैं, यानी कि करंट लेटेस्ट न्यूज, यानी वर्ल्ड के लेटेस्ट न्यूज हमें मिलते रहते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? वर्ल्ड के लेटेस्ट न्यूज इसमें मिलते रहते हैं। आप लोगों को ये सारी जानकारी मिलती रहती है कि कल क्या हुआ, कल क्या होने वाला, कल कौन सा टास्क मोदी जी दे दें, हमें यूज करना पड़ गया, तो सारी जानकारी within one minute, within one seconds हमें मिलती रहती है। इसके बाद की बात करूं तो हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, कोई भी एक ग्रुप बना सकते हैं, कोई भी एक पेज बना सकते हैं। ग्रुप बना के हम अपने फैमिली मेंबर फ्रेंड्स को ऐड करते हैं। क्या करते हैं, ध्यान समझिए हमारी बात। ग्रुप बना के हम लोग क्या करते हैं, फैमिली मेंबर और फ्रेंड्स को ऐड करते हैं, जिससे हम एक बार में कितने काफी सारे लोगों तक अपनी सूचना का आदान प्रदान कर सकते हैं। तो ये हम ग्रुप बना सकते हैं। उसके बाद की अगर हम बात करें तो हम क्या कर सकते हैं कि हमें किसी फोन की डिटेल चेक करनी हो, कोई भी चीज परचेस करने से पहले हम क्या करते हैं, सर्च करते हैं गूगल पे। क्या सर्च करते हैं भाई कि उसकी डिटेल्स क्या है, उसकी डिटेल्स कैसे हम लोग पाएंगे। हमें एक फोन सपोज दैट परचेस करना हुआ तो हम उसकी डिटेल्स, प्रोडक्टिविटी, उसकी डिटेल्स हम लोग सर्च करते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं, गूगल प्लस पे सर्च करते हैं, वहां से हम लोग सर्च करके उसकी पूरी डिटेल्स जानते हैं। उसके बाद की बात करें तब हम जाते हैं कहीं परचेस करने के लिए। तो ये हमारा एडवांटेज हुआ। अब हम बात करने वाले हैं डिसएडवांटेज के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? डिसएडवांटेज के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला हमारा डिसएडवांटेज है कि 60% न्यूज फेक होती है सोशल मीडिया पे।
अब जान लो, यानी मतलब ये हुआ कि 60% न्यूज फेक होती है, यानी मींस गलत होती है। होती है कि नहीं होती है? 100% होती है। मतलब क्या हुआ कि हमें ज्यादा सोशल मीडिया पे ध्यान नहीं देना चाहिए, हमें अपने काम की चीज लेनी चाहिए, फिर उसके बाद उसको छोड़ देना चाहिए। अगर मैं बात करूं उसके बाद तो गूगल पे क्या होता है, तुम्हारा सोशल मीडिया सबसे ज्यादा टाइम वेस्ट होता है। क्या होता है भाई? टाइम वेस्ट होता है, बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट होता है। और यंग जनरेशन वाले तो कुछ ज्यादा ही टाइम वेस्ट करते हैं। खोले facebook, पता चला इंटरेस्टेड कोई वीडियो मिल गया, देखते देखने लगे, मजा आ गया और टाइम बीत गया। होता है कि नहीं होता है भाई? होता है, आपके साथ भी होता है, मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह रहा हूं। उसके बाद की बात करूं, उसके बाद की बात करूं तो we can not share own data. आप कोशिश किया करिए कि जो भी उसमें लोग होते हैं, जो सारे लोग होते हैं वो फेक होते हैं, तो ट्रस्ट ज्यादा मत किया करिए। कोई लड़के का आईडी लड़की बना के चलाती है तो कोई लड़की का आईडी लड़के बना के चलाते हैं, समझ रहे हैं हमारी बात आप बहुत अच्छे से। तो उन सब चीजों पे थोड़ा सा आप ट्रस्ट मत किया करो। और हाँ, सबसे बड़ी बात है उसमें कमेंट बड़े निगेटिव निगेटिव आते हैं। कोई भी एक धर्म से रिलेटेड फोटो अपलोड करके कमेंट करके देखो ना यार, कितने गंदे गंदे कमेंट आएंगे। तो इसमें निगेटिव कमेंट्स भी आते हैं। उसके बाद की बात करूं तो डिस्टर्ब करता है टाइम में, बहुत ज्यादा डिस्टर्ब करता है। कैसे करता है, कैसे करता है डिस्टर्ब बताओ आप। आप पता चला मन से पढ़ रहे हो और आपका फोन जनरल में है, अब एक मैसेज आ गया, एक मैसेज आ गया, आप डिस्टर्ब। अब क्या करेंगे आप, या तो आप उसको इग्नोर करेंगे या तो उसे आप देखेंगे। तो अगर आप इग्नोर करेंगे तो भी आपका टाइम वेस्ट होगा। अरे यार किसका मैसेज आया होगा, कहां से आया है, हम सोचने में टाइम वेस्ट कर देते हैं। और रिप्लाई अगर दे दिए बाय मिस्टेक तो 10 से 15 मिनट गया, हो सकता हो घंटों चला जाता है। तो दैट इज फैक्ट. तो आप लोग ये समझिए हमारी बात, तो डिस्टर्बेंस जो है यूज करना चाहिए और ज्यादा यूज करने पे सोशल मीडिया ब्रेन पे इफेक्ट भी पड़ता है दोस्तों। तो ये हमारा हो गया सोशल मीडिया का चैप्टर। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग हमें सुझाव कमेंट जरूर करेंगे। और हाँ, शेयर लाइक सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलेंगे हमारे चैनल, क्योंकि अपना छोटा भाई काम लगातार कर रहा है, आप लोगों के साथ बना हुआ है। आप लोगों की भी ये दायित्व बनता है कि आप लोग हमारा सहायता जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।